नमस्कार, मेरे YouTube channel PUSHPA KI PAKSHALA में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ रात की बची हुई इडली से एकदम स्पेशल नाश्ता। उसको मैंने काट के टुकड़ों में छोटा छोटा कर लिया है और एक कढ़ाई में मैंने एक बड़े चम्मच तेल ले लिया है। तेल हमारा गर्म हो गया है। इसके अंदर मैं थोड़ा सा जीरा डाल दूँगी, थोड़ी सी राई और थोड़ी सी मैं हींग डाल दूँगी। ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर बनाएं, बहुत टेस्टी बनता है। अब इसके अंदर मैंने हींग डाल दी, थोड़े से ये चटक जाएंगे तो इसके अंदर वाइट तिल डालूँगी मैं, सफ़ेद तिल है जो, इनको थोड़ा चटकने देंगे हम अच्छे से। जब ये चटक जाएंगे तो हम इसके अंदर थोड़ी सी मूंगफली डालेंगे। मूंगफली तो हर घर में जैसे रहती है, तो मैं एक कटोरी भर के मूंगफली डाल रही हूँ और इनको थोड़ा भून लेंगे। मूंगफली थोड़ी फ्राई होने देंगे अच्छे से, ताकि कच्ची ना रहे, क्योंकि इडली का नाश्ता बना रहे, इडली वैसे पकी हुई है, हमें ज़्यादा नहीं पकानी है, तो हम अच्छे से मूंगफली को पहले भून लेंगे। इसके साथ ही मैं एक हरी मिर्च काट के डाल रही हूँ, आप ज़्यादा ना डालें, जैसे बच्चों के मुंह में आती है तो पसंद नहीं करते बच्चे, इसलिए मैं इनको भून लिया अच्छे से मिर्ची और मूंगफली को। अब इसके अंदर मैं मसाले डाल दूँगी। एक चम्मच मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ, आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। हरी मिर्च डालिए तो ज़्यादा मिर्ची की ज़रूरत नहीं है। नमक स्वाद अनुसार डाल ले आप। और आधा चम्मच के करीब मैं डालूँगी इसके अंदर हल्दी पाउडर। और अब मसालों को थोड़ा भुनेंगे हल्का सा जैसे। अब इसके अंदर जो मैं इडली काट के रखी है मैंने, वो मैं डाल दूँगी इसके अंदर, आप डाल दें, क्योंकि हमारे घर में कई बार इडली बनाते हैं शाम को तो बच जाती है और फिर ठंडी इडली कोई नहीं खाता है। तो आप इस तरह से नया नाश्ता बना दें, आराम से शौक से सब खाएंगे और सबको बहुत पसंद आएगी। ये वाकई में बहुत टेस्टी बनता है। अब सब मिक्स कर लेंगे हम, क्योंकि हल्दी डालने से इसका कलर चेंज हो गया। अगर आपको ये कलर पसंद नहीं है, वाइट ही रखना है, तो आप हल्दी स्किप कर दे, कोई ज़रूरी नहीं डालना। मैंने तो डाली है वैसे, क्योंकि किसी को ऐसा कलर अच्छा भी नहीं लगता, तो वाइट ही रखनी है तो आप हल्दी ना डालें। और अच्छे से कर लेंगे मिक्स, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सो वैसे इडली सॉफ्ट है तो थोड़ी हल्की सी गर्म हो जाएगी। अच्छे से मिक्स करके, और अगर आपको इसमें टमाटर प्याज डालने तो आपके पसंद के अनुसार टमाटर प्याज भी डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाले हैं क्योंकि कुछ बच्चे पसंद नहीं करते प्याज टमाटर। इसके अंदर मैं सॉस डाल रही हूँ टमाटर की जगह, क्योंकि सॉस सबको पसंद आता है, बड़े बच्चों सबको। तो आप ये डाल के नाश्ता तैयार करें। कई बार जैसे इडली बच जाती, फेंकने की बजाय अच्छा नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। आप बनाएंगे तो एक नया नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो आप, मैं तो बोलूँगी ज़रूर बना के एक बार ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनता है नाश्ता। अगर बच्चों के टिफ़िन में भी बना के डालेंगे तो बारह बच्चे आराम से शौक से लेके जाएंगे टिफ़िन में।
अच्छे से थोड़ा मिक्स कर ले आप। हमारा नाश्ता एकदम बन के तैयार है। अब हरा धनिया काट के धो के डाल दे इसके अंदर थोड़ा। धनिया से क्योंकि टेस्ट और चेंज हो जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा धनिया डाल दूँगी और अब मैं थोड़ा सा मिक्स करके गैस बंद कर दूँगी। बन के तैयार है। मैंने एक बाउल में निकाल लिया। अब आपके पास कोई भी नमकीन है वो थोड़ी सी डाल दे। मेरे पास आलू भुजिया तो मैं वो डाल रही हूँ। और थोड़ा सा मैं इसके ऊपर वापस से हरा धनिया डाल दूँगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, नए है तो सब्सक्राइब करें और ज़रूर बना के ट्राई करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।